हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने YouTube channel Invest for Life में। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि आज हम एक ऐसे पैटर्न के बारे में जानेंगे जिसके बारे में बात करना तो दूर, जानते ही बहुत कम लोग हैं। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप में से मैक्सिमम मेंबर्स ने ये नाम पहले कभी नहीं सुना होगा। तो दोस्तों आज जिस पैटर्न के बारे में हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है फ्लैट बेस chart pattern. तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस सेटअप के बारे में कि ये कैसे बनता है और इसकी पावर क्या होती है। तो दोस्तों फ्लैट बेस पैटर्न होता है एक कंटिन्यूएशन पैटर्न। अगर आपसे कोई स्टॉक स्टेज 2 के स्टार्टिंग में छूट गया है और स्टॉक थोड़ा ऊपर जाने के बाद में एक फ्लैट बेस सेटअप बनाता है, तो आप उस फ्लैट बेस सेटअप के ब्रेकआउट पर खरीदारी करके उस स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं और काफ़ी तगड़ा प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि ये पैटर्न आपको स्टेज 2 की स्टार्टिंग के जस्ट बाद ही देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों जब कोई स्टॉक स्टेज 2 में ऊपर जा रहा होता है और मिनिमम 5 वीक के लिए साइडवेज हो जाता है और इस रेंज का साइज मैक्सिमम 10 to 15% होता है, तब इस सेटअप को फ्लैट बेस chart pattern कहा जाता है। और ये कंटिन्यूएशन पैटर्न होने के साथ साथ Highly profitable pattern भी होता है, क्योंकि जब कोई स्टॉक ये पैटर्न बनाकर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट देता है तो वह ब्लास्ट हो जाता है। चलिए हम इस पैटर्न के कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो जैसे आप इसी स्टॉक को देखिए, ये स्टॉक यहाँ से यहाँ तक स्टेज 2 में ऊपर जा रहा था, उसके बाद ने इसने यहाँ पर एक फ्लैट बेस chart pattern बनाया, उसको वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट दिया और ये स्टॉक ब्लास्ट हो गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल आप ये देखिए, ये स्टॉक स्टेज 2 में ऊपर जा रहा था, इसने यहाँ पर एक फ्लैट बेस chart pattern बनाया, उसको वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिया और ये भी ब्लास्ट हो गया। एंड नेक्स्ट एग्जाम्पल आप यहाँ पर देखिए, ये स्टॉक भी स्टेज 2 में ऊपर जा रहा था, इसने यहाँ पर एक फ्लैट बेस chart pattern बनाया, उसको वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिया और ये भी ब्लास्ट हो गया। और दोस्तों यही पावर होती है फ्लैट बेस chart pattern की, कि जब कोई स्टॉक ये पैटर्न बनाकर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट देता है तो वह ब्लास्ट हो जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने समझा फ्लैट बेस chart pattern के बारे में। अगर कोई ऊपर जाता हुआ स्टॉक मिनिमम 4 to 6 week के लिए साइडवेज हो जाता है और रेंज का साइज मैक्सिमम 10 to 15% होता है तो उसको फ्लैट बेस chart pattern कहा जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना।